बिस्मिल्लाहिर्म रहेम असलाम अलेकूं टॉडिया स्टुजनेट्स मैं आपका ट्यूटर रजाल अतीव फ्रॉम गॉर्न्मेट पॉस्ट ग्रेजुएट काले समुंदरी कॉस्ट टाइटल कंप्यूटिंग टूल्स और मैथमेटिक्स लेक्षर नमबर 14 डिलीवर करने जा रहा हूँ आज हमारा टोपी होगा चैप्ट नमबर 3 लिस्ट जो हम मैट्सेज और टेबल से कनेक्टेड होने जा रहे हैं मैट्सेज और टेबल्स जो है हमने इसको अंडिस्ट करना है लिस्ट के गार्डिंग और इनकी सब्सक्राइब लिस्ट की फॉर्मेशन में और इनकी जो कमार्ड होंगी इनको हमने मैट्स मारी का सफ्ट्वेर के अंदर परफॉर्म करना है तो कर्टिनी आडिस्ट मिट्स जो कर लेते हैं अब हम मूब करते हैं अपने सेटर पी तरफ तो यह वारा सेटर पड़ा हो गई तो यह यह शाफ आउट लाइंस मैं हां ठीका सेकंड एडिशन इसको डबर किक करके ओपन किया तो यहां से हम start करेंगे यह है topic आपका tables and mattresses ठीक है तो इसको understand करने से पहले अभी हम अपने software को first of all double click करके open कर लेंगे यह desktop पर पढ़ा हो है wall frame mathematical double click करके open किया इसको अब यह finalization हो रहा है opening कर रहे हैं तो यहां से हम new document को press करते हैं तो यह मारे पास file open हो चुकी है onward हम इसको select कर रहे हैं यह boundary के साथ आपने इसको attached करना होता है ताके हम यहां पर question अगरा perform कर सके easily इसकी boundary को अब sundown आपने select करना होता है ऐसी आप इस boundary को आप select कर लें तो आप हम अपने question को start देने लगे हैं यहां पर थोड़ा सा इसकी introduction को understand कर लें तो इसको हम understand करते हैं तो इसको हम understand करते हैं करते हैं तो आपको ज्यादा करना होता है इसके लिए हम अग्जेंपल करते हैं तो आपको ज्यादा क्लेरा सोजएगा करते हैं कि टेबल और मैटसर कौन किस तना define करते हैं इसके लिए हम यह लिस्ट करते हैं तो कि सेट की फॉर्म में है इसको हम यहां पर राइट करते हैं मैंठमटी का सौफ़वेर में लिस्ट के लिए मैंने आपको प्रिवस लेक्चर में capital A नहीं मसें किया था हमने capital A यू कर रहे हैं इसके लिए हम curly bracket अब यूज करते हैं set के अंदर तो curly bracket में अगर ज्यादा आपने set define करनी है तो आप another curly bracket यूज करेंगे इसमें लिखें 1,2,3,4 और curly bracket close फिर लिखें कॉमा फिर curly bracket start फिर लिखें 5,5,6,7,8 curly bracket close फिर लिखें कॉमा curly bracket start 9,10,11,12 curly bracket close उसके बाद again curly bracket close ठीक curly bracket close करना है यह से यह complete up wind up होगी है यह देखें यह green color यह show कर रहा है कि यह starting से initial और final से closed हो चुका है की matrix form के लिए हमने यह list assign कर दिने matrix form, scale bracket a जो list है और इसका हम shift to minute के बट अट्रेस करेंगे तो finally यह दिखें हमारे पास matrix बन चुका है इसके लिए नहीं हमने दो कमार्ज दिने matrix form, scale bracket list लिख लिए यह फिर आप list, double slash matrix form दोनों से answer आपका यही आएगा ठीक है यह आप सभी student खुद perform कर दीजिए लेस्ट double slash matrix form तब भी answer यही आना है जो हमने की मैखमटीका में sort किया next table form की हमने अब command यूज करनी है इसके लिए आप लिखेंगे table form तो आपके पास यह दिखें यही जो matrix है यह scale bracket को हमने remove करके बता दिया यह table form में आ गया अब next हमारे पास है example number 43 इसमें यह list में sign की हुई है तो इसके और हम ऐसे कर लेते हैं सो और यह अभी हमने की बलगे perform भी किया हुआ है यह आप खुद perform कर लिजिए आप सभी student यह first set है यह second है यह third है तो इसके लिए यह set हाजए को उसके बाद आपने matrix form को list में करमेट करना है तो आपको पास यह से बन जाएगा इसको आप क्याले के टेबल में कर सकते हो ठीक है उसके लिए आपने कमार्ड यूज करनी है table form scale bracket list है तो यह जो scale bracket है यह remove हो जाएगी जैसे यह आपर scale bracket remove हो गई है ठीक next हमारे पास command है identity matrix identity matrix यह command है और इसमे scale bracket आपने वो numbers परफॉर्म करने है जितने matrix का अगर आपको चाहिए तो आप 3 लिए देंगे अगर आपको 4 क्रास 4 का चाहिए तो आप n की जगा पूट करतेंगे अगर आपको 5 क्रास 5 का चाहिए तो आप n की value 5 पूट करतेंगे diagram matrix square bracket list आप है diagram matrix की command माइंड में रख नहीं है और इसमें list है कोई भी set होगा जो आप define किया रहता है जिसके लिए आप अपनी command को यूज कर रहे होते हो question solve करते है identity matrix के लिए example देता हूं identity matrix कैसे perform करते हैं यह देखें identity matrix की command बन चुकी है square bracket लिखें अगर हमें 5 x 5 का identity matrix चाहिए तो आप लिखें 5 scale bracket close करतें अब finally shift to इसी को कोपी करके ना इसका बिग identity matrix मेनाता हूं यह देखें यह हमने दिखा identity matrix 5 लिख है तो मैं यहां फी लिख देता हूं 7 x 7 का यह identity matrix बन चुका है ठीक ऐसे आप बहुत से identity matrix को perform कर सकते हो नेस्ट है डाइनमेट्रिक्स डाइनमेट्रिक्स भी बना सकते हो आप डाइनमेट्रिक्स के लिए आपको सेट करना पड़ना है यहां पर यह देखें ग्जेंपल्स है यह identity matrix 3 का निकाला हो गया तो मैंने यहां पर identity matrix 5 का आप फाइंट किया था ऐसी आप तरीका फाइंट कर लेंगे तो आपका यह answer आ रहेगा ठीक है यह आप लिए खुद पर फॉंग करना है मैं यह डाइनमेट्रिक्स को सोल करता हूं यह हमारे पास setup देखें यह हमारे पास setup 123 यह जो स्केर रेक्ट के अंदर है ठीक इसको शो प्रिफाइं करते हैं 1,2,3 कली ब्रेकट रोज करते हैं और इसके ब्रेकट भी क्लोज करते हैं उसके बाद आप चाहते हैं कि यह मैट्रिक्स फार्म में तो आप लिखें डबल स्लैश ठीक है यह ऐसे में जो नहीं लिखा है यह डबल स्लैश है उसके बाद लिखें मैट्र मैंट्रेट स्पार्म की कमाड आचुकी है अब आपने शिफ्ट और इंडेगर प्रेस करना है फाइनली तो यह देखें यह देखें आपके पास डाइनन मैंट्रेट हो चुका है ठीक हो गया तो अब हमारे पास एमपल नमबर 45 है इसमें हमारे पास यह एसेट है यह बी मैंट्रक्स है मैंट्रक्स के लिए हम कमाड यूज करते हैं यहां से बेसी पैमेध असिस्टेंट ने आए तो यहां से हम अजिए अगया है पर यह इसमें नहीं कर दो हैं तो यह चाहिए भी मैंट्रक्स कमाड यूज करा है यह ऑन चाहिए तो यहां यह लिए यह बनाने करी तो इसमेंट्रक्स कमाड चुन उ आपने ऐसे लिखना है कि मैं इसको यहां पर देखता हूँ अगर copy based हो जाता है तो ठीक है otherwise हम इसको खुद फिल लिखेंगे एकाइ तो यह कोड़ी को चाहिए है तो नहीं यह लिखे रही जा रहा रहा हूं इसको हमने लिखना पड़ने है यह हमें खुछ शूह पर दाना पड़ना है यह बना रहे थे हैं कोई शू नहीं है तो इसके लिखेंगे drive एट्विटा ले इक पर फिर मैंने एड really ser습니다 के पर फिर मेंने एड कॉलूम को फस्सायप प्रेस Isto a새 मिनयीग ही एड को फिर मैं एड कॉलूम को प्रेस किया तो यह थर्ड क्यूम चीच Northern ठीक है तो अब मैं इसके रहें लिखने लगा हूं इसकी एंट्रीज है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ठीक है यह मैंने एंट्रीज राइट कर दी फिर अब मैंना अब यहां पर शेफ्ट और इंट्रीगा वर्टन प्रेस करना है तो यह दिखिए आपको सेट डिफाइन कर दिया अब हम पी सेट इसके लिए भी आपने यह मैंट्र स्लेक्ट कर लिया उसके बाद आपने एड्रो को प्रेस किया फिर एड्र कॉलम को प्रेस किया तो यह देखिए आपके पाद त्री क्रॉस त्री बन चुका है अब यहां पर बी मैंट्रीज को डिफाइन करते हैं तू वन फाइब फॉर सेवन तू वन थ्री एंड टू ठीक है उसके बाद शिफ्ट और इंट्र का बटन प्रेस करें तो यह देखिए सेट डिफाइन होगे अब हमने परफॉर्म क्या करते हैं हमें अडिशनल परफॉर्म करनी हैं ए प्लस बी मैंट्र को एड्र को एड्र क मैंट्र के आता है इन मैंट्र सफर्म इसका ठीक यह हम तो के बाद सब्टीक्ट्र सकते हैं फ् Liberal के बाद सेफिर करें तो इपनीडिक है है व्युट के बाद मेंन करें अग्हें सब्टीक्ट्र सब्सक्राइग 만들 शर्सक्र में गां में добав carriers 3 और capital A capital A matrix लिखा अब हम चाते हैं कि matrix form यानिके matrix form में answer है तो आप लिखें double slash फिर लिखे matrix form ठीक है यह हमारे पास देखे matrix form बन गया है अब shift और integer button press किया तो यह finally 3A matrix हमें multiplication form में define हो गया ऐसे ही हमारे पास a.b का भी answer आजाएगा लिखें a multiply multiply है आपके पास parats में भी है दिखें यह आपर यह multiply है लिखनी cross में तो आप a.b लिखना चाहते हूं लिखें capital A यहां से यह dot आजाएगा a.b यह multiply बने है a.b फिर इसको आप matrix form में define करना चाहते हूं double slash matrix matrix form ठेक है यह बनेगे अब हम shift और integer button press करेंगे तो यह देखें इसका answer required हो गया देख सकते हैं यह से match करेंगे यह multiply form यह a.b है तो dot के लिखेंगे आप यह हम यूज कर लेते हैं यहां से dot keyboard से है तो matrix form shift to integer button press करेंगे अब देख सकते हैं यह बिल्कुल यह match कर बिल्कुल correct है नेस्ट अब हमने question perform करने हैं यहां से यह skip करने यह नहीं है आपने करने यहां से जो करने वरे questions है वो solve problems हैं यह बाले construct 3 x 3 matrix whose entries are consecutive integers increasing as we go to the right and down यह आपने इस matrix trial करना है तो इसके लिए हम यह play define करते हैं इनके 3 i plus j इसके लिए entries आपने लिस्ट वरा नहीं है तो इसके लिए यह list पर डिफाइन करने जस्ट यह बाली यह जस्ट आप ऐसी लिस्ट डिफाइन कर रहते हैं 1 2 3 यह consecutive entries है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यह इनोंने ऐसे लिखा हुआ आपने ऐसे लिखना इसके लिए आप लिफाइन कर देता हूं फिर्स्ट ओफर लिखें capital A is equal उसके बाद आप लोग लिखें इसके लिए एंट्री लिख लें curly bracket फिर अगेन curly bracket लिखें और इसमें entries लिखते हैं 1,2,3 और curly bracket close कर लें और फिर कॉमा फिर curly bracket start फिर लिखें 4 5 6 4,5,6 अब curly bracket close कर लें उसके बाद कॉमा curly bracket start 7,8 कॉमा ये कॉमा यूज़ करने है 7,8,9 curly bracket close कर लें और again curly bracket close ठीक और उसके बाद आप यहां पर semi column यूज़ कर लें फिर integer button press किया उसके बाद आपने matrix form इसका अंसर निकालने तो लिख लें इसके कमांड यूज़ करने इसके में matrix form यूज़ के capital A square bracket लिखें इसके लिखने है double slash और matrix form matrix form ठीक है अब हम shift और इंट्रिकर बटन प्रेस कर लेते हैं तो यह देखें फाइनली आपको इसका matrix बन के है यह ऐसे command यूज़ कर लें जो मैंने आपको define की है यह इसके मुकाबले में यह जो मैंने आपको define की है यह command स्यादा easy है यह input आपने माइंड में इसके guarding जब shift इंट्रिकर प्रेस करेंगे ना यह लिखने के बाद तो आपका यह answer आज़ी है देखें यह बिल्कुल से match कर लिए next हम यह question करेंगे Hilbert space के लिए the Hilbert matrix is a scale matrix whose element in position i, j is 1 over i plus j minus 1 constant the Hilbert matrix of order 5 Hilbert matrix आपने यह advanced function analysis और simple function analysis ने understand की है इसके operators भी थे inhalators भी थे वहां पे ठीक है और Hilbert एक advanced form है ठीक है जिसमें आप inner product space की बात कर रहे होते हो और इसके लिए हम ना मैथमेटिका में matrix को define करना है Hilbert matrix of order 5 Hilbert matrix का order जो है वो हमने 5 को define करना है इसके लिए हम ना command use कर लेते हैं यह इन्होंने एक technical command use की है हमने इसे different form use करनी है ताके हम यहां तक पहुंच सके मैं easy आपको ना command यहां पर understand को बाता हूं हम आप लिखें हिल्बर्ट की command हिल्बर्ट capital आपने यह यह यूज़ करना है हिल्बर्ट हिल्बर्ट matrix यह देखें हिल्बर्ट matrix आगे इसको आपने प्रेस किया उसके बाद आप लिखें हिल्बर्ट matrix का order आपको 5 चाहिए तो आप लिखें 5 scale bracket close कर दें इसके बाद matrix form यह answer चाहते है double slash लिखें फिर लिखें matrix form यह देखें matrix form उसके बाद shift to integer button press कर रहे हैं तो यह finally आपके पास answer आजाएगा यह आप देशके हैं यह answer इससे बिल्कुल match कर गया है हिल्बर्ट matrix order 5 यहां पर contained है फिर हमारे पास question है construct 5 x 5 identity matrix identity matrix आपने बनाना है 5 x 5 का it's mean आपको identity matrix 5 order का चाहिए तो आप लिखें command identity यह देखें command आगे है identity matrix फिर लिखें square bracket 5 square bracket close कर दें फिर double slash फिर लिखें matrix form यह matrix form आगे है फिर shift to enter बटन प्रेस करें तो यह देखें आपके पास identity matrix 5 x 5 यानिके 5 order contain कर रहा है next हमारे पास question है consider 5 x 5 matrix having first 5 primes as diagonal entries as we have इसके लिए हम यह command use करते हैं इसके लिए हमने यह set define करने है और फिर diagonal matrix की हम command use कर देंगे ठीक है तो इसके लिए आप लिखें first of all a set लिखें equal इसके लिए कली रैकर्ट यूज करने है और इसमें first of 5 primes लिखें 2,3,5,7,11 यह first of 5 primes है कली रैकर्ट क्लोज कर लें उसके पास semi column फिर इंटर का बटन प्रस किया और फिर हम command यूज करते हैं diagonal यह दिखें डाइगनल मैट्रक्स आगें फिर scale record लिखें और यहां पर लिखें हमारे पास जो यह set list की form ही इसका हमने क्या नहीं इसके सारे क्या matrix form यह matrix form आ गया है और हम shift रिंटर कर लेते हैं तो यह देखें फाइनल यह answer इससे match कर गया यह हमारे पास required diagonal matrix order 5 contain कर रहा है ठीक है set के जो elements की जो तदाद है numbers of elements है यह जो a set जो list की form में है इसमें total number of elements total five है तो यह आपके पास first row है यह second row है दिखेंगा आपके पास डाइनल एनटी में यह first पर है और इसमें डाइनल एनटी में यह second पर आ रहा है तरहीं यहां पर यहां पर second पर यहां पर थर्ड में यह ठ्रड्र पर आर में पोर्थ पर और रोख और फिक्त रोख में और यह विर्लिया नशीक थे है तू थी फायी प्र करते। हमारे पास है यह बस यहीं तक आपने क्वेस्टिन वाइड आप करने थे होफ लिया होगा तो आज के लेटर जो क्वेस्टिस होंगे ना वह आप सभी स्टुडेंट खुद परफॉर्म करेंगे करें और इनका करें परफॉर्म का डेख लेखे लिए आप लिए टिन यह फीक दुड़ में ना ओर अपने प्रफॉर्म करें तो अपने ना पर थे फार्टिक तुड़ करें और। को लेने तो क्या रखिए गया अधियों दौाओं में या रखना अला आफीज एंड स्टे ब्लेस्ट